हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO nine Android mobile phone में आप जो screen color setting को अपना यूज़ कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये screen color setting जो है काम कैसे करती है, आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन कर लीजिए अपने मोबाइल फ़ोन में। सेटिंग पेज में आपको नीचे ये ऑप्शन मिलेगा display एंड ब्राइटनेस, इसे सेलेक्ट करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे ये ऑप्शन मिलेगा screen color, इसे आपको सेलेक्ट करना है। ये आपका screen color का पेज ओपन होगा। इसमें आपको देखिए काफी सारे ऑप्शन दे रखे हैं, इन सभी ऑप्शनों का मैं आपको यूज बता देता हूँ। देखिए अगर आपका है ना इन तीनों में से ऊपर के जो तीन ऑप्शन है स्टैंडर्ड, प्रो और ब्राइट, इन तीनों में से आपका पहले से किसी एक ऑप्शन पे सिलेक्टेड होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखिए मेरा पहले से इस वाले पे सिलेक्टेड होगा आपका स्टैंडर्ड पे, ठीक है। अगर आप इसे प्रो पे सिलेक्ट करेंगे तो आपके मोबाइल फोन का स्क्रीन का color ना हल्का सा रेड हो जाएगा, हल्का सा, ठीक है। आपको शायद मेरे सेकंड कैमरे से इसका इसका color चेंज होता हुआ नहीं दिखाई दिया होगा। आप इस सेटिंग को ना अपने फोन में यूज करके देखिए, सेटिंग काम करती है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप इसे ब्राइट पे सिलेक्ट कर देंगे तो मेरे मोबाइल फोन का स्क्रीन का color बिल्कुल ही व्हाइट हो जाता है, ठीक है। अगर आप इसे जो है ना नीचे color टेम्परेचर एडजस्टमेंट का ये पॉइंटर दे रखा है, इस पॉइंटर को आप आगे पीछे करेंगे तो इस तरीके से व्हाइट हो जाएगा। और आप इसे लेफ्ट में लेके जाएंगे और इस पॉइंटर को राइट में लेके जाएंगे तो स्क्रीन का color रेड हो जाएगा हल्का सा। अगर आप इसे नीचे की साइड डिफॉल्ट के ऑप्शन पे सिलेक्ट करेंगे तो आपके मोबाइल फोन का जो स्क्रीन का color है ना वो आपके मोबाइल फोन की डिफॉल्ट सेटिंग के अकॉर्डिंग ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा, ठीक है। तो screen color setting को आप ना इस तरीके से यूज कर सकते हैं अपने फोन में। अब मैं आपको screen color setting को है ना ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूं आपके फोन में। इसके लिए आपको मोबाइल फोन का ये सेटिंग पेज ना फिर से ओपन करना है स्टार्टिंग से, ठीक है। तो सेटिंग पेज को फिर से ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको जो है ना आ, ये सबसे ऊपर ऑप्शन मिलेगा, ये वाला सर्च आइकन का, इसे सेलेक्ट करना है। और यहाँ पर आपको सर्च बार में सेटिंग का नेम आपको टाइप करना है screen color, ठीक है, इस तरीके से। तो आपको जो है नीचे की साइड ना ये ऑप्शन शो हो जाएगा screen color का, इसे सेलेक्ट करना है। इससे क्या होता है, आपका मोबाइल फोन आपको डायरेक्टली सेटिंग पेज में आपको लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को हाईलाइट करेगा। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका भी बता दिया है इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फोन में।